Hello everyone, hope you all are fit and fine. आज आप समझेंगे रूल्स ऑफ अटैचमेंट्स। मैं पहले भी रूल्स के ऊपर दो वीडियोस बना चुकी हूँ। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो पहले जाकर उन वीडियोस को देख लीजिए, उसको अच्छे से क्लियर कर लीजिए। उसके बाद अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो आपको अच्छे से हर चीज समझ में आ जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। इस वीडियो में मैंने हर तरह के स्ट्रोक लिए हैं, जैसे कि स्ट्रेट स्ट्रोक, ये सारे हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक और ये हैं कर्व्स, सो दैट आपको अच्छे से क्लियर हो जाए कि कौन सी अटैचमेंट कहाँ पर कैसे लगानी है। तो स्टार्ट करते हैं एस से। एस आपको पता है लेफ्ट मोशन में लगाया जाता है स्ट्रेट स्ट्रोक्स के साथ, जैसे कि वर्ड है बस, केस, और कर्व के अंदर लगाया जाता है फेस, इसमें अंदर की साइड लगा है। एन जो है वो राइट मोशन में लगता है स्ट्रेट स्ट्रोक्स के साथ, जैसे वर्ड है टेन, कैन, फैन में इनसाइड कर्व लगा है। अगर एस से पहले एन आता है तो हम क्या करेंगे, देखिए जैसे वर्ड है टेन, इसमें राइट मोशन में हुक लगा है। अगर हम इस हुक को हटाकर इसकी जगह Circle लगा दें, जैसे कि टेंस में लगा है, तो इसमें हुक और Circle दोनों ऐड हो जाएंगे, तो उसको पढ़ा जाएगा टेन, फिर एस की साउंड आएगी टेंस। कैन, हमने हुक हटा दिया, Circle लगा दिया, उसमें एन और एस दोनों इंक्लूड हो गए, जैसे कि कैंस। फैंस में कर्व के अंदर अगर एन का हुक है तो उसके साथ हम अंदर की साइड छोटा सा Circle लगा देंगे। इसमें हम यहाँ पर Circle नहीं लगा सकते हुक को हटाकर, क्योंकि अगर हम खाली Circle लगाएंगे तो वो फेस पड़ा जाएगा। अब आगे देख लेते हैं, अगर एस टी का loop भी लगना है और एन भी लगना है साथ साथ, तो क्या करेंगे। जैसे वर्ड है टेंस्ड, इसमें भी सेम रूल अप्लाई होता है। हम क्या करेंगे, हुक जिस साइड है उसी साइड पर एस टी का loop लगा देंगे, तो हुक और loop दोनों इकट्ठे पड़े जाएंगे। जैसे वर्ड है टेंस्ड, टेन, उसके बाद एस डी पढ़ा जाएगा टेंस्ड। इसी तरह से ग्लैंस है, अगर ग्लैन है, एन का हुक हटाकर हमने एस टी का loop लगाया तो पढ़ा जाएगा ग्लैंस्ड। और अगर हमने फेंस्ड लिखना है तो एफ और एन का पूरा स्ट्रोक बनाएंगे और एस टी का loop अंदर लग जाएगा, ये बन जाएगा फेंस्ड। अब आगे देख लेते हैं, जैसे SS, SS के लिए लार्ज Circle लगता है, आपको पता है, सेम उसी तरह से लगाया जाता है जैसे एस लगाया जाता है, वो स्मॉल Circle होता है और ये लार्ज Circle होता है। तो टीजेस में देखिए बड़ा Circle लगा है उसी मोशन में जिस मोशन में एस लगा था। टीजेस, ग्लासेस, फेसेस, फेसेस में कर्व के अंदर की साइड लगा है। बहुत इजी है, यहाँ तक अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब आगे समझ लेते हैं। अगर लार्ज Circle से पहले एन की साउंड आ रही है, जैसे वर्ड है टेंसिस, तो जिस साइड पर हुक लगता था उसी साइड पर हम लार्ज Circle लगा देंगे, तो उसमें एन और SS दोनों ऐड हो जाएंगे, जैसे वर्ड है टेंसिस।
इसी तरह से ग्लांसेस और फेंसेस में जैसे फेंस लिखा था, फेंस्ड लिखा था, हम फेंसेस में क्या करेंगे, उसी तरह से एफ और एन का पूरा स्ट्रोक बनाएंगे और SS के लिए बड़ा circle लग जाएगा, ये बन जाएगा फेंसेस। अब आगे देख लेते हैं STR, वही रूल है जो एस के लिए और SS के लिए है। लेफ्ट मोशन में ये लगेगा STR का loop, जैसे कि वर्ड है डस्टर, क्लस्टर और फास्टर में कर्व के अंदर की साइड STR का loop लगेगा। बट STR से पहले अगर एन आ जाता है तो क्या करेंगे, जिस साइड पर एन का हुक लगता है उस साइड पर हुक को हटाकर हम STR का loop लगा देंगे तो बन जाएगा डंस्टर। इसी तरह से कैंस्टर में एन की साइड पे हमने हुक को हटा दिया, जैसे ये हुक है इसको हटाकर हमने STR का loop लगा दिया तो ये बन गया कैंस्टर। और फेंस्टर जैसे कोई वर्ड है अगर, तो F और N का पूरा हमने स्ट्रोक बनाया और उसके अंदर STR का loop लगा दिया। यहाँ स्पेस कम है तो मैंने ये छोटा सा आउटलाइन यहाँ पर बना दी है, ये STR का loop लगाया है मैंने इसके अंदर, वर्ड बन गया है फेंस्टर। अब आगे देख लेते हैं। F के लिए आपको पता है कि स्ट्रेट स्ट्रोक के साथ लेफ्ट मोशन में F का हुक लगता है। अगर F के साथ S भी लगाना है आपको तो हम क्या करेंगे, जैसे बफ लिखा और S का circle अंदर की साइड लगा दिया, बन गया बफ्स। यहाँ पर हम हुक को हटाकर circle नहीं लगा सकते क्योंकि फिर वो पढ़ा जाएगा बस, बफ्स नहीं पढ़ा जाएगा, इसलिए हम circle को हुक के अंदर की साइड लगाते हैं। इसी तरह से कफ्स में भी हमने हुक के साथ अंदर छोटा सा circle लगा दिया। और क्योंकि F कर्व के साथ नहीं लगता तो इसके लिए यहाँ कोई आउटलाइन नहीं बनेगी। अब आगे देख लेते हैं आर। जैसे वर्ड है ट्रे, ये राइट मोशन में लगाया जाता है स्ट्रेट स्ट्रोक के साथ, जैसे वर्ड वर्ड है ट्रे, ग्रे, देखिए राइट मोशन में लगा है, और ऑफर में कर्व के अंदर की साइड स्मॉल हुक लगा है आर के लिए। अगर आर का हुक भी है और एस भी साथ में आ रहा है, जैसे ट्रे था, इससे पहले एस की साउंड आ रही है तो स्ट्रे बन गया, तो हम क्या करेंगे, जिस साइड पर हुक है हुक को हटाकर उसकी जगह हम circle लगा देंगे तो वो बन जाएगा, पहले एस पढ़ा जाएगा फिर ट्रे पढ़ा जाएगा, ये पढ़ा जाएगा स्ट्रे। इसी तरह से स्क्रू में एस हमने किस साइड लगाया, जिस साइड पर आर का हुक था, तो पहले एस पढ़ा जाएगा फिर क्रू पढ़ा जाएगा, बन गया स्क्रू। अगर सफर लिखना है तो एस के लिए हम हुक के अंदर ही स्मॉल सा circle बना देते हैं तो वो बन जाता है सफर। देखिए सफर में अंदर पहले circle लगाया और फिर हमने स्मॉल हुक भी लगाया कर्व के साथ।
अगर ST आता है आर के हुक से पहले तो क्या करेंगे? जिस साइड पर आर का हुक है, हम आर के हुक को हटाकर अगर ST का loop लगा देंगे इस तरह से तो बन जाएगा स्ट टर पहले स्ट पढ़ा जाएगा, फिर टी आर पढ़ा जाएगा स्टटर। इसी तरह से स्टाइगर और इसका कर्व के साथ नहीं आउटलाइन बनती है तो यहाँ कोई आउटलाइन नहीं आएगी। अब नेक्स्ट है SW SW आपको पता है इनिशियल circle है लार्ज circle है। जैसे वर्ड है स्वीट स्वैग और ये इनसाइड कर्व है। इसमें भी सेम वही रूल अप्लाई होता है जो एस SS या ST के लिए अप्लाई होता है मतलब ये उसी मोशन में लगता है लेफ़्ट मोशन में लगाया जाता है, बस ये इनिशियल circle होता है। ये मिडल में या एंड में नहीं आता है। अब आगे देख लेते हैं, अगर SW आता है आर के हुक से पहले तो क्या करेंगे? जैसे वर्ड है स्वीटर तो हम हुक वाली साइड पर हुक को हटाकर SW के लिए लार्ज circle लगा देंगे तो बना पढ़ा, पढ़ा जाएगा ऐसे स्वी फिर टर पढ़ा जाएगा। इसी तरह से स्व फिर गर पढ़ा जाएगा स्वैगर और ये कर्व के अंदर इसकी कोई आउटलाइन नहीं बनती है। अब आगे देख लेते हैं, जैसे कि वर्ड है एल एल के लिए आपको पता है इनिशियल हुक है और लेफ़्ट मोशन में लगाया जाता है, जैसे वर्ड है प्लाई क्ले में भी देखिए लेफ़्ट मोशन में लगाया गया है इनिशियल हुक है। अगर कर्व के साथ एल का हुक लगता है तो वो लार्ज हुक लगता है, जैसे वर्ड है फ्लाई बड़ा हुक लगाया हमने यहाँ पर। अगर एस आता है एल के हुक से पहले तो क्या करते हैं? देखिए यहाँ पर हमने हुक के अंदर ही एस का छोटा सा circle लगाया, ये बन गया सप्लाई। यहाँ पर भी हम हुक को हटाकर circle नहीं लगा सकते क्योंकि अगर हम खाली circle लगाएँगे तो वो एस पढ़ा जाएगा, उसमें फिर एल नहीं पढ़ा जाएगा। जैसे वर्ड है सप्लाई। सिकल वर्ड है, इसमें भी हमने हुक के साथ ही छोटा सा circle अंदर की साइड लगा दिया। वर्ड है सिविल, अगर एल का हुक है कर्व के साथ और एस भी आ रहा है पहले तो हम यहाँ पर भी अंदर स्मॉल circle लगा देते हैं। अब जैसे वर्ड है शन शन के लिए आपको पता है कि बड़ा हुक लगता है। जैसे वर्ड है पैशन, अगर पैशन के साथ एस है तो हम इसी तरह से शन के अंदर ही एस का स्मॉल circle लगा देंगे। और ये हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक है अगर, जैसे वर्ड है कुशन तो इसमें भी उसी तरह से शन के अंदर एस का circle लग जाएगा। विजन्स में उसी तरह से लास्ट में शन का हुक लगा और साथ में एस का circle लगा दिया, बन गया विजन्स। अब ये कुछ अलग से मैंने आउटलाइन आपको समझाने के लिए बनाई है।
सो दैट आपको इस तरह की outlines अगर कोई आ जाती हैं तो आपको अच्छे से समझ आ जाए कि इसको कैसे करना है। जैसे वर्ड है टैकर, देखिए आर का हुक जो है वो राइट मोशन में लगाया जाता है, तो हमने यहाँ पर राइट मोशन में ये देखिए ये हुक लगा हुआ है नीचे, टी के साथ हम इस तरह से बना देंगे तो बन जाएगा टैकर, आर का हुक है। बट टास्क लिखना है तो एस यहाँ बाहर की साइड लगाया जाता है टास्क लिखने के लिए, लेकिन अगर टास्क के साथ आर आ रहा है लास्ट में, टास्कर वर्ड है, तो हम इसी circle को अगर हम उल्टी साइड पर बनाइए, जैसे राइट मोशन में बना था, अगर हम इसको अंदर की साइड बना देते हैं, जिस साइड पर आर का हुक था देखिए यहाँ पर, उसी साइड पर हमने अगर circle लगा दिया तो उसमें आर भी ऐड हो गया और एस भी ऐड हो गया, वर्ड बन गया टास्कर। अब जैसे टैकल है, इस तरह से लिखा जाएगा, के एल आपको पता है एल जो है वो लेफ्ट मोशन में लगाया जाता है। बाइसिकल है अगर वर्ड, तो हम बाइसिकल में एस का circle हमें अलग से क्लियर दिख रहा है और एल का हुक हमें अलग से क्लियर दिख रहा है, तो इस तरह की आउटलाइन बनती है। अगर वर्ड ये कर्व के अंदर आ रहा है, जैसे वर्ड है म्यूजिकल, तो हम क्या करेंगे, म्यूजिकल कर्व के अंदर इस तरह अगर आएगा तो हम पूरी आउटलाइन बनाते हैं, जैसे म्यूजिक उसके साथ लग गया एल, यहाँ पर हम एल का हुक नहीं लगा सकते हैं क्योंकि वो लग ही नहीं पाएगा, वैसी आउटलाइन बन ही नहीं पाएगी। ये हो गए आज के रूल्स, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, इसको अच्छे से एक बार दोबारा से रिवाइज कर लीजिए, अच्छे से समझ में आ जाएंगे आपको। कोई डाउट हो, कुछ नहीं समझ आ रहा, कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर भी अपने सारे डाउट्स पूछ सकते हैं। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। Next video so that upload होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम समझेंगे आगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।